हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी दीपशिखा और आप देख रहे हैं Deepshikha's lifestyle Decoration की जन्माष्टमी सीरीज़। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही प्रसिद्ध और एक रहस्यमय जंगल को, जिसका नाम है निधिवन का जंगल, जहां पर कहा जाता है, मान्यता ये है कि आज भी भगवान श्री कृष्ण रासलीला रचाते हैं अपनी सखियों के साथ, गोपियों के साथ, संग में राधा रानी के साथ। और इस वीडियो की फरमाइश की है हमारी जो व्यूअर हैं, सब्सक्राइबर हैं, चंचल गुप्ता जी। तो मैम, आपकी फरमाइश पे वीडियो चैनल पर हाजिर है और जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे होंगे, आशा करती हूँ कि सभी को ये तरीका और ये वीडियो जो है अच्छी लगेगी। और एक झलक मैंने आपको पहले ही दिखाई हुई है कि कुछ इस तरह का निधिवन का जंगल है हम आज बनाने वाले हैं अपनी जन्माष्टमी की झांकी के लिए। और इस जंगल के बारे में बहुत सारी मान्यताएं और रहस्यमयी बातें हैं जिसका कुछ भी अभी क्लियर वर्णन नहीं हो पाया है। कुछ लोग मानते भी हैं, कुछ लोग नहीं भी मानते हैं, पर जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे, मेरी तरह अगर आप कान्हा जी के भक्त हैं तो आप भी मेरी तरह मानते होंगे कि आज भी रासलीला होती है, श्री कृष्ण जी आज भी हर रात आते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया हुआ है एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा, जिसके ऊपर मैंने स्केच से इस तरह से जैसे क्लाउड्स बनाते हैं, बादलों के डिज़ाइन बनाते हैं, उसी तरह से छोटे-छोटे से मैंने पार्ट तीन से चार तरह से इस तरह बनाए हैं। और बीच में फिर एक जो पेड़ का आकार होता है डंडे का, वो दिया है। अब हम क्या है, इसको कट करेंगे कैंची से। तो इस तरह के कार्डबोर्ड में जब आप ड्रॉ करेंगे पेड़ को, तो एक चीज़ को ध्यान रखिएगा कि उसकी लंबाई बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि निधिवन जंगल में बहुत लंबे लंबे पेड़ नहीं हैं, छोटे-छोटे हैं लंबाई में और घने होने चाहिए वो। तो इस तरह से देखिए मैंने कई सारे कार्डबोर्ड के पेड़ को कट करके रखा हुआ है और नीचे वाला जो उनका तना है उसको मैंने डार्क ब्राउन कलर से पहले पेंट किया हुआ है, सभी को इस तरह से किया है। और ऊपर वाला जो आप पोर्शन देख रहे हैं उसको मैंने लाइट ग्रीन से किया है, डार्क ग्रीन नहीं किया हुआ है। तो सभी जो पेड़ हमने बनाए हुए हैं कार्डबोर्ड से, उनको आपको पहले इस तरह से पेंट कर देना है। इससे बेनिफिट आपका ये होगा कि जब आप इसका पूरा एक पेड़ का रूप देंगे तो अगर कोई जगह नीचे बच जाती है तो वो कलर आपका कवरअप कर देगा और आपकी सुंदरता पेड़ की बढ़ जाएगी। और अब आप ये जो मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये पतली जो फोम शीट होती है, जैसे कि आप साड़ी खरीदते हैं, सूट खरीदते हैं या रेडीमेड कोई भी बच्चों का गारमेंट लेके आते हैं, तो मोस्टली क्या होता है कि इस तरह की शीट उसके अंदर आपके जो है रखी हुई मिल जाती है। तो इसके मैंने इस तरह से पतले पतले से पहले कट्स लगाए हुए हैं और फिर इसको पूरा एक सा हाथ में फोल्ड करके पकड़ लिया है। जैसे हम लोग पालक और मेथी काटते हैं, बथुआ काटते हैं, उसी तरह से छोटा-छोटा आपको ये काटना है, एकदम महीन, जितना महीन आप इसको काट सकते हैं उतना ही आपको इसको काटना है। तो मैंने सारा कुछ जो है पहले कैंची से इसको कट करके रखा हुआ है। तो ज़्यादा क्वांटिटी में इसको आपको कट करके रखना है।
अब मैंने एक स्टील का बड़ा सा बाउल लिया है जिसमें पहले थोड़ा सा पानी डाला हुआ है। अब इसमें लाइट ग्रीन कलर को पहले मिक्स करेंगे। तो जितना डार्क आपको अपनी फोम शीट का कलर देना है उतना ही कलर आपको इसमें मिक्स करना होगा। अब इसको अच्छे से पहले मैं हाथ से घोल रही हूँ जिससे कि पूरा कलर इसमें अच्छे से मिक्स एंड मैच हो जाएगा। अब जितनी भी फोम शीट्स को आपने कट करके रखा हुआ है उन सभी को इस बाउल के अंदर आपको रखना है और हाथ से जैसे आटा गूंदते हैं ना रोटी और पूड़ियाँ बनाने के लिए, उसी तरह से इस फोम शीट को आपको गूंदना है। अच्छे से मसल के इसको आपने करना है जिससे कि सभी में अच्छे से इसका कलर भर जाए और पूरा अच्छे से स्प्रेड हो जाए। अब ये देखिए कितना अच्छा खिलता हुआ कलर मिक्स हो गया है। अब क्या है कि थोड़ा टाइम इसको आपको देना होगा सूखने के लिए, क्योंकि ये फोम शीट है, इसके अंदर पानी भर गया है। अब ये देखिए ये सूख चुका है। उसके बाद मैंने क्या है ग्लू गन लिया हुआ है और पहले थोड़ा-थोड़ा ग्लू गन लगाया हुआ है पेड़ के ऊपर हिस्से में जहाँ पे हमने ग्रीन कलर किया हुआ था। अब कटिंग की हुई पूरी फोम शीट को उठा उठा के आपको थोड़ा-थोड़ा इसके ऊपर चिपकाते जाना है। ज़रूरी नहीं है कि ग्लू गन से ही ये चिपकेगा, फेविकॉल से भी चिपक जाएगा, फेविक्विक से भी चिपक जाएगा, कोई भी आपके पास जो है होता है चिपकाने वाला आइटम आप उससे चिपका सकते हैं। मैंने ग्लू से इसलिए चिपकाया है कि इससे क्या है इंस्टेंट ये स्टिकी हो जाता है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। फेविकॉल से क्या है कि वो जो है चिपकाने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो आप अपने हिसाब से भी चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। फेविकॉल से भी ये बहुत ईज़िली आपका चिपक जाएगा। अभी देखिए भरा भरा आपका पूरा पेड़ दिखने लगेगा, जैसे निधिवन में पूरे फैले हुए छैले हुए पेड़ हैं नीचे ज़मीन तक और भरे हुए सारे पेड़ हैं, उस तरह से आपका ये देखिए सारे इसी तरह से बना लेने हैं। अब मैंने एक क्या है स्क्वायर की शेप का एक कार्डबोर्ड लिया हुआ है। आपको लंबाई चौड़ाई कार्डबोर्ड की उतनी लेनी है जितना बड़ा आपको जंगल बनाना है। तो मुझे इतना बड़ा बनाना था इसलिए मैंने इतना लिया है और इस पूरी शीट को मैं ब्राउन कलर से पेंट कर रही हूँ। तो आप ब्राउन कलर में थोड़ा सा पानी भी मिक्स कर लीजिएगा तो ईज़िली आपका ये देखिए पेंट हो जाएगा। अब जितने भी पेड़ हमने बना के रखे हुए हैं Nidhivan jungle को बनाने के लिए, उन सबको आपको चिपकाना है। पर चिपकाने से पहले एक बात को आपको ध्यान रखना होगा कि बीच में जो है एक जगह होनी चाहिए जहाँ पे श्री कृष्ण जी अपनी रासलीला करते हैं। तो आप इसको पूरा सर्कल की शेप में चिपका सकते हैं या जो कार्डबोर्ड आप ले रहे हैं उसके चारों तरफ चिपका सकते हैं, जिस तरह से मैं चिपका रही हूँ। बीच में एक जगह छोड़िएगा जहाँ पे एक महारासलीला रचाने के लिए श्री कृष्ण जी आएंगे आपकी जन्माष्टमी पर। आप पूरे मन से, विश्वास से, आस्था से इसको बनाएंगे तो यकीन मानिए कि आपके बनाए हुए Nidhivan jungle में भी जन्माष्टमी के दिन कान्हा जी जरूर आएंगे रासलीला करने। तो अगर आपको ये निधिवन की झांकी अच्छी लगी है, बनाने का तरीका जो मैंने बताया है, और शायद यूट्यूब पे पहली बार आप ये झांकी देखेंगे Nidhivan jungle की, जिसकी रिक्वेस्ट की है चंचल गुप्ता जी ने। तो कुछ क्रेडिट उनको भी जाता है कि उन्होंने रिक्वेस्ट की है, तभी मेरे दिमाग में भी आइडिया आया कि इसको कैसे बना के आपको दिखाया जाए। तो अगर आपको ये अच्छा लगा है तरीका, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलेगा। साथ ही में अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, क्योंकि इसी तरह की Decoration से रिलेटेड वीडियोस आपको मेरे चैनल पे आगे भी मिलती रहेंगी। साथ ही में आप नोटिफिकेशन बेल देख रहे होंगे, उसको प्रेस करना मत भूलिएगा और ऑन करने के बाद ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि किसी भी टाइम चैनल पे कोई भी वीडियो अपलोड की जाएगी उसका नोटिफिकेशन यूट्यूब की तरफ से आपको मिल जाएगा और आप उसी समय वीडियो को देख पाएंगे और जल्दी जल्दी सारी Decoration को कंप्लीट कर पाएंगे। तो ये रहा हमारा Nidhivan का जंगल, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। और बीच में जो आप जगह छोड़ेंगे, अगर आपने राधा कृष्ण भी बनाए हैं, सखियाँ भी बनाई हैं, तो आप उनको भी बीच में बिठा सकते हैं। राधा कृष्ण और उनकी गोपियाँ, वो भी मैंने आपको तरीका बताया हुआ है बहुत ही आसान तरीके से, जिससे कि आप उसको घर बैठे बना सकें। और कागज़ हर घर में मिलता है, कार्डबोर्ड हर जगह अवेलेबल होता है। तो वही चीज़ें मैं आपको शेयर कर रही हूँ जो आपको आसानी से मिल जाए, आपको मार्केट में नहीं भटकना पड़ेगा और सुंदर सी जन्माष्टमी की झांकी आपकी बनके तैयार हो जाएगी। अब अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लिखिएगा राधे राधे, जय श्री कृष्णा। इसी बहाने भगवान जी का नाम भी ले लेंगे, तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी आप दे सकते हैं। साथ ही में नेक्स्ट वीडियो आप कौन सी देखना चाहते हैं उसको भी लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। हो सकता है कि नेक्स्ट वीडियो आपकी रिक्वेस्ट पे बना दी जाए। So thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए और मेरे चैनल को प्यार देने के लिए। जुड़े रहिए Deepshikha's lifestyle decoration के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.